असलाम लेकूम, कैसे हैं आप सब लोग खेरियत से होंके, आज हम अपने किचन में बनाने जा रहे हैं, आलू एंड गोबी, जिन चीज़ों की जरूरत है, वो है, गोबी, आलू, हाफ टी स्पून रेट चिली, हाफ टी स्पून हल्दी, हाफ टी स्पून सॉल्ट, टू टैवा स्पून जिंजर गालिक पेस्ट, वन मीडियम अनियन, वन मीडियम टिमेटो, हाफ ग्लास वाटर, एंड वन चिकन स्टाप, अब हम चलते हैं रेसिपी की तरफ, यह देखे हमने हाफ कप पॉइंट डाले, और इसमें अब हम अनियन डा इसे लिए मैं स्टाइब, पॉइंट अम्न ऑगवा राटर, गाले, शूप और बॉफ बड़न ब्रॉपण कहान बढ़ने, इस हैं अब्लाइता कि भी तो लिए राटर, गाले, इस आब भाटर, गाले, गाले, खो लिए अब्लाष़, खो आड़ने पाड़ने स्टाइब ग यह देखें इसको हमें ब्राउन करते हुए 2-3 मिनट्स हो चुकी है लेकिन अभी इसका तरह काया है अभी हमें 1-2 मिनट्स के लिए इसको और ब्राउन करनें अब हम इसमें यह वाटर आड़ करेंगे अब इसको पानी को ड्राई होने के लिए रख देंगे इसका पानी अब प्राई हो रहा है पानी अब इसके डाले कि प्यास हो अब हम इसमें एसन और अगरासा पेस आड़ करेंगे अब हमेगे इसके आड़ के को शूख़ करेंगे इसका रख दे आड बस्ताब्स करेंगे पानी थोड़ा सा रहा गया अब इसको ड्राय करेंगे थोड़ा सा 2-3 मिनिर्स के यह देखें अब मसाला जाए हो चुका है कोई उपर आगया अब हम इसमें सॉल्ट आइड करेंगे रचिली पाउदर और खल्बी और इसको मिक्स करेंगे और यह मैं इसमें चिकन स्टог अट कर रही हम थोड़ाा साल्लुगोंबी में चिकन का तेस्ट आएगा अगर आप चाहें तरीज कर सकतेें और अगर आप ना भी चाहें तो वैसे भी आढेद कर सकतेंगे उससे थ्येस्टेस्ट थोड़ा इस 作자는 चिकन भी आड़े के हैं। यहां पर डिपेंड करता है, आप आड़ करना चाहें, कर सकते हैं, नहीं करना चाहें तो ना करते हैं, अब मसाला बिलकुर राइडी है, अब हम इसमें आमी आड़ करेंगे, अब मिक्स करेंगे, दो मियाट को अलू को इसमें राइड होने देंगे, अब हम इसमें गोभी आड़ करेंगे, और इसको मिक्स करेंगे, सबसी आप कोई भी पकाएं, आपने उसमें पानी बिलकुल नहीं आड़ करना, और अब इसको फास ते 10 मिनट्स के लिए कवर कर देंगे, पे सलो फ्लेम पे, यह देखिए अब 10 मिनट्स कम्पलीट हो चुके है, अब इसको कवर अठाते हूं, अगर आप इस तरह की है अगर आप इस तरह की खाना चाहते हैं तो बस इसको पांच मिनट के लिए भूने और इसको डिशाट कर लें लेकिन हम थोड़ जादा भून के खाते हैं तो हम इसको 5-10 मिनिर्स के लिए बिलकुल भूने और और मीडियम प्लें पे और इस तरह कर लेंगे तो बिलकुल मैश कर लेंगे कर लेंगे इसको आप इसी करना 5-10 मिनट से लिए भीनते जाएं और 5-10 मिनट से बाद इसकी लोग ठेक से रहें, कुछ तरहां किया एक लिए लिए गोबी से ओल को बिल्कुल अलादा हो जाना चाहिए अब देख सकते हैं कि ओल अलादा हो चुक है अब ये बिल्कुल रैडि है इसकी फानल लोक आ चुकी है और अब हम इसका आपको डिश आट करके दिखाते हैं इजी देखिए इसको डिशाफ तर दिया इसकी गार्णिश के लिए इसके अपर मेने जिंजर और ग्रीन चिली आट किये इजी देखिए गाज ये इसकी फाइन लोक है अगर आपको बसंद आए तो प्लीज चेर कीजिए लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू अलाह अफेज